25 मार्च को लक्णों के एकाना स्टेडियम में शपत गहन समारो का आईजन किया गया है और इसी कारक्रम की तैयारियों को लेकर सारा समय के समधाता संजीप सिंग ने नव निर्वाचित विधायक राजिश्वा सिंग से खास बाचीत की है बाचीत के दोनान राजिश्वा सिंग ने बताया कि शपत गहन से पहले पार्टी का रहले में एक बैठक का भी आईजन किया गया है जिनमें कई मुद्धों पर चर्चा होनी है बाती जंता पार्टी कार्याले में आद अवज छेतर की एक बैठक होई है 25 मार्च को सफद ग्राण समारों होने वाला है इस सफद ग्राण समारों में क्या किन मुद्धों पर चर्चा की गए हमारे सब बात करने के लिए सरोजिन अगर से नो निर्वाचित विधायक राजी उसवर सिंग जी है सर ये बताए कि जो बैठक आज हुई है किन मुद्धों की बैठक लक्णों में इतना बड़ा समारों होने जा रहा है कारिकरता पूरे उत्तर प्रदेश के देश के उत्साहित हैं सब लोग आ रहे हैं उनको कोई कश्ट ना हो आराम से आए कारिकर में भाग ले और आसानी से खुशी खुशी वापेस जाए इसी के इंतजामों को लेके बैठे आज क्या कोई टार्गेट भी दिया गया है लोगों के लाने का नहीं टार्गेट नहीं पचास जार से जादा लोग आ रहे हैं हम लोग का अनुमान है अधरनी श्री सुनील बंसल साहब ने बैठेक ली थी और सब को बताया है क्या कारी करना है बहुत अच्छे से आयोजन ह होगा इसका आपका अभी नाम चर्चा में है यह सब पार्टी का नेड़ना है यह सब बहुत चीज़ें पिश्टेंगे राजिस्तर सिंग जी जिनका यह साब कहना है कि पार्टी जो संगठन अगर उन्हें जो भी जो है उनको आदिश देते हैं उसका वो पालंद करेंगे स नाहरा समय के लिए लखनव से कैमरा में सतिन रहे के साथ संजीर से